अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुछ हमारे दोस्तों का जो कि न्यू हेयर लोशन इस्तेमाल कर रहे हैं उनका रिजल्ट जो है हमारे जैसा है, यानी कि बाल तो आया है, बहुत ही पतला बाल है और बाल ग्रो नहीं हो रहा और बाल मोटा नहीं हो रहा है। उन लोगों का कहना है कि क्या हम Minoxidil का इस्तेमाल कर सकते हैं, Minoxidil 5% कैसा रहेगा बालों के लिए, बालों का ग्रोथ के लिए, क्या ये बाल को मोटा करेगा या फिर ये हमारे फ्रंटल एरिया में, फ्रंट एरिया में बाल को उगाएगा और यहाँ पे हमारा क्या बालनेस दूर होगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को पूरा अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करता हूँ, क्योंकि मैं भी पहले Minoxidil यूज किया था। दोस्तों, जिन लोगों को पता नहीं है कि Minoxidil क्या होता है, दोस्तों एक Minoxidil भी एक किस्म का दवाई है। Minoxidil दोस्तों स्काल्प पे ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज करता है और ये दोस्तों पहले क्या था कि ब्लड प्रेशर के लिए यूज किया जाता है, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, लो करने के लिए। तो ये जो है कि टॉपिकल एरिया में, यानी कि अगर स्किन पे यूज किया जाता है तो यहाँ पे भी दोस्तों क्या करता है, ब्लड वेसल्स को खोल देता है, जिसके वजह से क्या होता है कि ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है। और जब आप सभी को पता होगा दोस्तों कि ब्लड सर्कुलेशन जब इंक्रीज होगा, यानी कि ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड का फ्लो होगा इस एरिया में जहाँ पे बालों का रूट होता है, तो बालों का ग्रोथ भी होगा और बाल जो है कि बड़ा होगा, यानी कि बालों तक न्यूट्रिएंट्स पहुँचेगा और बाल ग्रो होगा और फिर बाल मोटा भी होगा। आज से दोस्तों तकरीबन तीन साल पहले मैं भी Minoxidil यूज किया था, बट मैं Minoxidil के साथ फिनेस्ट्राइड वाला सॉल्यूशन यूज किया था जिसका नाम था Morrf5%, जो कि दोस्तों इंडिया में तकरीबन छः सौ साढ़े छः सौ रुपया में मिल जाता है। उस टाइम में तकरीबन साढ़े छः सौ में मैं लिया था और मैं जो कि दो डब्बे इस्तेमाल किया था, एक सौ बीस एम एल का था। तकरीबन तीन साढ़े तीन महीना में जो कि ये Minoxidil Morrf5% with finasteride में यूज किया था। दोस्तों ये पिक्चर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये Minoxidil यूज करने से पहले का था। उस टाइम में भी आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा बाल कैसा कंडीशन का था, बिल्कुल बाल नहीं था, गंजापन ये पूरा जो है कि मेरा था। और उसके बाद दोस्तों मैंने जो है कि तकरीबन साढ़े तीन महीना जब इस्तेमाल किया था, साढ़े तीन महीना इस्तेमाल करने के बाद दोस्तों क्या हुआ था कि आप यहाँ पे कंडीशन देख सकते हैं किस तरह का मेरा पोजीशन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, बाल तो आया था, बैक साइड में आया था, फ्रंट बैक साइड में मिड एरिया में बाल आया था, मगर फ्रंट एरिया में दोस्तों जैसा कि अभी बाल नहीं है वैसा ही फ्रंट एरिया में बालों का ग्रोथ नहीं हुआ था। साइड व्यू से दोस्तों आप देख सकते हैं, ये पिक्चर आपको 2019 का ही है, यानी कि उस टाइम का जब मैं इस्तेमाल कर रहा था। साइड व्यू से देख सकते हैं दोस्तों, बीच में और साइड में ऊपर में पूरा बाल आया हुआ, मगर जो कि आगे का ये फ्रंट एरिया में उतना खासा अच्छा बाल नहीं आया हुआ था। और उसके बाद दोस्तों मैं इस्तेमाल कर ही रहा था, साढ़े तीन महीना तकरीबन मैं इस्तेमाल किया था और जो कि बालों का ग्रोथ भी हो रहा था और दो डब्बी मैं इस्तेमाल कर चुका था। इंडिया से मैं ये Morrf5% लेकर के आया था दोस्तों। उसके बाद ये डब्बी कंप्लीट हो गया, उसके बाद जो कि मैं मंगा नहीं पाया।
और उसके बाद दोस्तों मैं इसको जो है कि यूज करना बंद कर दिया था। बालों में कुछ प्रोग्रेस तो हुआ था मगर फ्रंट एरिया में उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आया था, जिसकी वजह से मैं इसको भी इस्तेमाल करना छोड़ दिया था। और उसके बाद दोस्तों धीरे धीरे करके तीन चार महीना के बाद बहुत ज़्यादा जो है कि हेयर फॉल होने लगा, यानी कि हेयर फॉल फिर से मेरा पहले के जैसा हो गया, बिल्कुल फिर से जो है कि गंजा हो गया था। उसके बाद जो है कि मैं Minoxidil इस्तेमाल नहीं किया था। आप लोगों को अभी पता होगा दोस्तों, मैं तो न्यू हेयर लोशन अभी फ़िलहाल इस्तेमाल कर रहा हूँ और अभी का भी कंडीशन कोई ख़ास ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं है। मुझे भी दोस्तों समझ में आ रहा है कि फ्रंट एरिया में Minoxidil से भी उतना अच्छा बाल का ग्रोथ नहीं होता और जब आप Minoxidil इस्तेमाल करना छोड़ देंगे तो बाल का झड़ना फिर से जो कि स्टार्ट हो जाएगा। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।